सो एलो फ्रेंड्स मैं हूँ अब्दूल और आप देख रहे हैं वैल अक्याडमी नाओ इस वीडियो में हम एक्जाम्पल्स डिसकस करेंगे सेलेक्टिव रिपीट का एक्जाम्पल नाओ यह सेलेक्टिव रिपीट से इसको सॉल करना है विंडो साइज दी गई है 3 और हमें 10 वुणरे सेठ्स करने और कहा गया है की हर 50 एवरीज dalतों जैसे कि आगे भी एक्जाम्पल किये हैं informal टेन करने तो हम लिख देढगे नाव कहा गया है के विंडू साइज 3 है और शॉड़िस्ट प्रक्वट विंडू साइज 3 है तो यह पहली बेंडों तो थेन पेकट अब दूसरी वेंड siis में आते हैं तो यह जो packet है, फिफ्ट वाला यह lost हो जाता है, selective repeat की बात की गई है, फिफ्ट पैकेट लॉस्ट होता है, तो फिफ्ट को ही retransmit करेंगे, ओके, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो next, अगें यह फिफ्ट पैकेट लॉस्ट हो गए, इसको हमने retransmit कि आगे बढ़ते हैं, और हम य फिफ्ट यह वापस से lost हो गए, तो इसको हम retransmit करेंगे, ओके, तो यहाँ पे टोटल पैकेट हमने कितने retransmit कि, यहाँ पे यह दो एक्स्ट्रा के बढ़ गए, तो टोटल 12 retransmissions हमने perform किये, यह चीज़ अगर stop and wait से करते है, stop and wait से, तो सेम ही होती है, सिर्फ विंडो साइ stop and wait का भी 12 transmissions, लेकिन अगर यही example को go back end से solve करते है, तो पूरी की पूरी window हमें retransmit करने पड़ती है, और यह example हमने आगे भी देखा है, total 18 retransmissions आते हैं, तो यहाँ पे इसका disadvantage आ जाता है, और advantage stop and wait का है, कि यहाँ पे retransmissions कम है, तो जैसा कि previous video में कहा था, कि selective repeat क्या करता है efficiency के लिए use करता है go back end को, और retransmissions और इसके लिए use करता है stop and wait के feature को, तो यहाँ पे दोनों को मिला के यहाँ पे हम selective repeat बना दे, इसके related कुछ examples होंगे, तो हम देखेंगे आगे की वीडियो में, इसके बाद हम देखेंगे access control methods की बात करेंगे, so I hope यह वीडियो आपको समझ म आ गया है, so इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, computer networks में और भी वीडियो में upload करने वाला हूँ, और well academy को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो कर लिजिए, और भी वीडियो अपलोड होंगी, so thank you so much. झाल